राइगर नगर निगम की वाड क्रमाग 9 वा 25 में उप चुनाओ वा सारंगर नगरे निकाय चुनाओ 20 दिसंबर सुम्वार को सांतिक पुन तरीके से संपन हुआ चुनाओ की मद्दे नजर जिला प्रसासन ने प्रयाप्त व्योस्थाई की थी जिससे कहीं भी कुछ भी विवाद निर्मित नहीं हुई वहीं रायगर की वाड नबर 25 में 54.16% तो वाड नबर 9 में 63.52% मद्दान हुआ जब की सारंगर में 89.34% मद्दान हुआ है रायगर जिले की नगर निगम की वाड नबर 9 वा 25 में उप चुनाओ वह सारंगड नगरे निकाय के वाट चुनाव 20 दिसंबर सुम्मार को सांती पूर्ण तरिखी से संपन हुए चुनाव के मद्दे नजर पुलिस प्रसासन वह जिला प्रसासन ने प्रयाप्त व्योस्थाई की थी रायगड की वाट नबर 25 में 54.16 प्रतिसाद तो वाट नबर 9 के उप चुनाव में 63.52 प्रतिसाद मद्दान हुआ है वही सारंगड के उप चुनाव में 89.34 प्रतिसाद मद्दान हुआ है सारंगड में जहां जनता ने वोट डालने में अपनी रूची दिखाई है तो रायगड नगर निगम के उप चुनाव में जनता का उस्सा कम रहा है भाजपा कांग्रेश दोनों ही पार्टी ने जहां अपनी अपनी जीत का विश्वास जताते हुए लोगों से मद्दान की अफिल की थी वहीं जोगी कांग्रेश और निर्दली उमिद्वारों को भी यही विश्वास है कि उनकी जीत सुनी सित है 80 चोटी का जोर लगाने के बाद भी दोनों ही प्रमुख पाटिया वाड की जन्ता को मद्दान के लिए पोलिंग बुद्तक लाने में असमर्थ रही है एक और वाड नमबर 9 में 2062 लोगों ने अपने मतों का प्रयोग किया तो वहीं दूसरी ओर वाड नमबर 25 में मात्र 54 दसंबल सोला प्रतिसत ही मत्दान हुआ इस वाड में भाजपा और कांग्रेस की कड़ी टककर देखे जारी है अब जब मत्दान का प्रतिसत भी काफी कम है बारहाल चुनाओ तो संपन न हो जुगा है अब 23 दिसंबर को मत्दगर्ना के बाद ही पता चल पाएगा कि जनता ने किसे अपनाया और किस पार्टी को अपना बहमत देकर जिदाया है राएगड के दो वाड़ों में वाड़ नमबर 9 और वाड़ नमबर 25 में उप चुनाओ था और सारंगड नगरपाली का परिछट में आम चुनाओ था इसमें सभी मत्दान केंद्रों में सांधिपूर्वा के मत्दान पोन हो चुका है राएगड के दोनों वाड़ों में मिला करके 58.94 परसेंट मत्दान हुआ है और वही सारंगड में फाइनल जो पोल हुआ है वो 79.35 परसेंट मत्दान हुआ है पुरुषों के तुल्ना में 79.9 परसेंट पुरुषों ने मत्दान किया सारंगड में वही 78.34% महिलाओं ने मद्दान किया और सभी मद्दान केंद्रों में सांतिपूर्वक मद्दान हुआ है एक बूत्र क्रमांक 23 में कुछ सरदेर्स तक मद्दान हुआ क्योंकि यहाँ पर 5 बजे कतार में काफी संख्या में लोग लगे हुए थे और सभी मद्दान के द्रों में मद्दान सांति पूर्वब संपन हो गया है